नमशकार दोस्तों! आज हम बात करेंगे हाथियों के बारे में और जानेंगे कुछ रोचक तथे जो आप नहीं जानते होंगे. हाथी बहुत ही अद्भुत जीव हैं और वे हमारे ग्रह पर सबसे बड़े स्थलिय जानवर हैं. वे बहुत ही बुद्धिमान और भावुक जानवर भी हैं. सून्ड में लगभग एक लाख मासपेशिया होती हैं, जो इसे बहुत ही मजबूत और लचीली बनाती हैं. हाथी अपनी सून्ड का इस्तेमाल कई कामों के लिए करते हैं, जैसे की खाना खाना, पीना, नहाना, हवा में सूंघना और चीजों को उठाना और ले जाना. हाथी अपने कान को पंखे की तरह हैं इस्तेमाल करके खुद को ठंडा रखते हैं, जब हाथी गर्म हो जाते हैं, तो वे अपने कानों को फैलाते हैं और हवा को अंदर ले जाते हैं. हवा के बहने से हाथी के शरीर से गर्मी निकल जाती है और हाथी को ठंडा लगने लगता है. एक हाथी की सूंड में 7.5 लीटर पानी तक हो सकता है. हाथी की सूंड एक बहुत ही कुशल अंग है जो कई कामों के लिए इस्तमाल की जा सकती है. सूнов में एक बड़ा थैली होती है जो पानी को 7.5 लीटर तक पकड़ सकती है हाथी सून से पानी को पीते हैं और वे सून से पानी को अपने शरीर पर भी छिड़कते हैं ताकि खुद को ठंडा रख सके हाथी दिन में 18 घंटे तक सोते हैं हाथी दिन में बहुत सारा समय सोते हैं वे आमतोर पर रात में सोते हैं लेकिन वे दिन में भी सो सकते हैं हाथी एक बार में 4-5 घंटे तक सो सकते हैं हाथी सोते समय खड़े होते हैं या वे लेट जाते हैं और अपनी सूंड को अपने सिर के उपर रखते हैं हाथी अपनी सून्द से 100 किलोमीटर दूर तक सूंग सकते हैं. हाथी की सून्द एक बहुत ही समवेदंशील अंग है जो कई कामों के लिए इस्तिमाल की जा सकती हैं. सून्द में एक जोड़ी नाक होती है जो बहुत ही तेज सूंगने की क्षमता रखती है. हाथी अपनी सूंग से 100 किलोमीटर दूर तक सूंग सकते हैं वे सूंगने की अपनी इस क्षमता का इस्तिमाल शिकार को खोजने या अपने जुन्ट के साथ संपर्क में रहने के लिए करते हैं हाथी के दाथ कभी नहीं गिरते बलकि बढ़ते ही रहते हैं हाथी के दाथ बहुत ही मजबूत होते हैं और वे लगातार बढ़ते रहते हैं हाथी के जबड़े में 6 जोड़ी दाथ होते हैं जब दाथ बहुत लंबे हो जाते हैं तो हाथी उन्हें खो देता है और नए दाथ निकलाते हैं हाथी एक दूसरे से बात करने के लिए 20 अलग अलग तरह की आवाजे निकालते हैं हाथी बहुत ही सामाजिक जानवर हैं और वे एक दूसरे से बात करने के लिए कई तरह की आवाजे निकालते हैं ये आवाजें बहुत ही भिन होती हैं और वे हाथियों के द्वारा किये जाने वाले कामों के अनुसार भिन होती हैं उदाहरन के लिए हाथी जब डर जाते हैं तो वे एक अलग तरह की आवाज निकालते हैं और जब वे खुश होते हैं तो वे एक अलग तरह की आवाज निका सकते हैं हाथी के बच्चे को जन्म देने में दो साल का समय लगता है हाथी के बच्चे जन्म के बाद कुछ ही घंटों में चलने फिरने लगते हैं लेकिन वे हाथी 100 साल तक जी सकते हैं हाथी बहुत ही लंबे समय तक जी सकते हैं कुछ हाथी 100 साल तक भी जी लेते हैं हाथीयों को पानी बहुत पसंद है हाथी बहुत ही पानी के प्रानी है और वे दिन में बहुत सारा पानी पीते हैं वे पानी में भी बहुत समय बिताते हैं और वे तैरना भी जानते हैं। हाथी पानी में खेलते हैं और वे पानी से अपने शरीर को ठंडा रखते हैं। हाथीयों को संगीत बहुत पसंद हैं। हाथी बहुत ही संगीत मय जानवर हैं, और वे संगीत को सुनना पसंद करते हैं, वे विभिन प्रकार के संगीत को पसंद करते हैं, और वे संगीत के साथ ताल से ताल मिला सकते हैं, हाथी अपने सून से विभिन प्रकार के वाध्ययंत्र बजाते हैं, और वे संगीत के साथ न कर सकते हैं हाथी बहुत ही भावुक जानवर भी है और वेखुशी दुख और प्यार महसूस कर सकते हैं हाथियों को बहुत ही सामाध्य जुंड में आम तौर पर 10-100 हाथी होते हैं लेकिन कुछ जुंड में 1000 से भी ज्यादा हाथी होते हैं जुंड में एक मादा हाथी का नेत प्यारे जानवर हैं और वे बहुत ही आकरशक होते हैं। वे जंगलों को साफ करते हैं और वे बीजों को फैलाते हैं। हाथी बहुत ही आकरशक जानवर हैं और वे परेटन उद्योग में भी एक महत्वपोन भूमिका निभाते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ रोचक तथ्य हाथियों के बारे में। उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो कृपया इसे अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर करें। और अगर आप और भी रोचक तथ्य जानना चाहते हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। करवेब करें। प humans पसंद आया है, तो मस क कमार्डी हो आगर रोचको ये जानना चाहते हैं, तो कि आ वोचक आया है, बाते हैं, तो किआए जाएना ख़र आछ Мы ओंगेना पह मारे